Arth Parkash देख रहे आप सभी दर्शकों का मैं शीना तहे दिल से स्वागत करती हूँ। हमेशा की तरह आज फिर से आपके रूबरू एक इतिहास को लेकर आई हूँ जो baisakhi त्योहार से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, baisakhi का त्योहार क्यों मनाया जाता है, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। तो चलिए आइए जानते हैं baisakhi के त्योहार पंजाब में क्यों प्रचलित है। हर साल की तरह baisakhi का त्योहार 14 अप्रैल को मनाया जाएगा। यह त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और सिख समुदाय के लिए इस दिन का विशेष महत्व है। आइए जानें क्यों मनाया जाता है baisakhi का त्योहार। सिखों के दसवें गुरु guru gobind singh ji ने baisakhi के मौके पर खालसा पंथ की स्थापना की थी और इसलिए ये दिन सिख समुदाय के लिए बहुत विशेष महत्व रखता है। सिख धर्म की स्थापना के साथ इस त्योहार को फसल पकने के रूप में भी मनाया जाता है। पंजाब, हरियाणा और इसके अलावा उत्तर प्रदेश में कई हिस्सों में ये त्योहार धूमधाम से मनाया जाता है। अगर बात करें baisakhi के इतिहास की तो इस दिन के साथ एक और इतिहास जुड़ा हुआ है, शहादत का दिन। जी हाँ, baisakhi के दिन ही 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग में अंग्रेजों के रॉलट एक्ट और सत्यपाल व सैफुद्दीन की गिरफ्तारी के खिलाफ एक सभा का आयोजन किया गया था। इस दौरान शहर में कर्फ्यू लगा हुआ था, लेकिन कर्फ्यू के बीच हजारों लोग सभा में शामिल होने पहुंचे थे। कुछ लोग ऐसे भी थे जो baisakhi के मौके पे अपने परिवार के साथ वहीं लगे मेले को देखने पहुंचे थे और इस दौरान वहां 5000 लोग पहुंचे थे। वहीं जनरल डायर ने अपने 90 ब्रिटिश सैनिकों के साथ बाग को घेर लिया और उन्होंने वहां मौजूद लोगों को चेतावनी दिए बिना ही वहां उन पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। जलियांवाला बाग में जमा लोगों की भीड़ पर कुल 1650 राउंड गोलियां चली, जिसमें सैकड़ों अहिंसक सत्याग्रही शहीद हो गए थे और हजारों घायल हुए। घबराहट में कई लोग बाग में बने कुएं में कूद पड़े। कुछ ही देर में जलियांवाला बाग में बूढ़ों, महिलाओं और बच्चों सहित सैकड़ों लोगों की लाशों का ढेर लग गया था। एक आंकड़े का अनुमान लगाया जाए तो 1000 से ज्यादा लोग मारे गए थे। इस बर्बरता ने भारत में ब्रिटिश राज की नींव को हिलाकर रख दिया था। तो चलिए बात करते हैं कि baisakhi का त्योहार पंजाब में कैसे मनाया जाता है। सिखी परंपरा के अनुसार baisakhi के दिन लोग जल्दी सुबह उठकर स्नान ध्यान करने के बाद गुरुद्वारे जाते हैं और गुरु ग्रंथ साहिब के सामने मत्था टेक कर गुरबानी शब्द कीर्तन सुनते हैं। इस दिन गुरु कृपा पाने के लिए विशेष रूप से गुरुद्वारे आदि में लंगर लगाकर लोगों को प्रसाद बांटा जाता है। सिख धर्म के साथ हिंदू धर्म में भी इस त्योहार की बहुत महत्वता है।
ऐसा माना जाता है कि मुनि भागीरथ ने देवी गंगा को धरती पर उतारने के लिए तपस्या की थी। आज ही के दिन उनकी तपस्या पूरी हुई थी, इसलिए इस दिन गंगा जी की पूजा करने से सभी लोगों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अब चलिए बात करते हैं baisakhi के दिन के साथ कुछ जुड़े रोचक तथ्यों के बारे में। baisakhi के दिन लोग प्रकृति माता का धन्यवाद करते हुए नई फसल की पूजा करते हैं। मान्यता है कि baisakhi से ही नए साल के साथ नई फसल की भी शुरुआत होती है। इस दिन सिख समुदाय के लोग विशेष रूप से सुबह की प्रार्थना में भाग लेते हैं और गुरुद्वारे में इकट्ठे होते हैं। इस दिन सिखों के पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब को विधि पूर्वक बाहर निकालकर दूध और जल से स्नान करवाया जाता है। फिर पवित्र पुस्तकों को उसके सिंहासन पर अच्छी तरह से रख दिया जाता है और गुरुद्वारे में एकत्रित लोग इस ग्रंथ का पाठ करते हैं। इस प्रकार baisakhi का पर्व विशेष महत्व रखता है और इसे फसल काटने की खुशी में मनाया जाता है। तो baisakhi से जुड़े इस इतिहास को जानकर आपको कैसा लगा, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख बताएं। Arth Parkash की टीम की तरफ से आप सभी को baisakhi की ढेरों शुभकामनाएं।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।